एक रात के लिए कितना चार्श करती हैं सनी लियोन सनी लियोन ने दिया रिपोर्टर को जवाब हली में बॉलीवोड एक्टर सनी लियोन का नया गाना मदवन रिलीज हुआ है इसके बात से ही सनी लियोन खूब चर्चा में है ऐसे में आईए हम आपको सनी लियोन से जुड़ा एक ऐसा वाक्या बताते हैं जिसके बारे में शायद ही आपने सुना हो ये बात तो साफ है कि किसी भी सौभी मानी महिला से अगर कोई पूछे कि आपकी एक रात का क्या रेट है तो साउ में से 99 बार ये प्रशन पूछने वाले की पिटाई होना पका है अश्लील फिल्में छोड़कर बॉलीवोड में खुद का नाम कमाने वाली सनी लियोनी के साथ ही एक बार ऐसा ही हुआ था रिपोर्ट्स के मुताबिक कुछ साल पहले बॉलीवोड एक्टर सनी लियोनी प्ले होली विद सनी लियोनी नाम के एक होली इवेंट के लिए सूरत में थी हालकि उसके पर्फॉर्मेंच से पहले एक क्राश्ट्री टेली न्यूस के रिपोर्टर ने होटल के गलियारों में सनी का एक इंटर्वियू लेना चाहा। इस दौन रिपोर्टर ने एक ऐसा प्रशन पूछा जिससे सनी भड़क गई और उसे एक तमाचा जड़ दिया। जिसके बाद पत्रकार अपना लाल मुह लेकर बाहर चला गया। आपको बता दे कि इस घटना के बाद खुब बवाल मचा था लेकिन सनी को तमाचा मारने का कोई पच्तावा नहीं था। इस तरह सभी न्यूस चैनल में ये खबर चलने लगी थी। दूसरे तरफ सनी के पती डैनियल वेबर ने इस घटना को पकवाज बताया था और उनका कहना था कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है। पतादे सनी लियोन ने साल 2012 में जिसमें टूम फिल्मे से डैब्यू किया था जिसके बास से वेलगबग 30 से अधिक फिल्मों में अपनी मौजूद की दर्ज करा चुकी हैं। इसके अलावा ये एक्ट्रेस टीव रियालिटी शोब बिग बॉस में भी दिखाई दे चुकी हैं। फिलाल एक्ट्रेस विवादित वीडियो सौंग मदुबन के चलते सुर्खियों में हैं। वैसे इस घटना पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।